So hello guys, welcome to vpeducation। मैं विकास पांडे आप सभी का vpeducation पर स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम सब सीखने वाले हैं क्या भारत के उपराष्ट्रपति, ठीक है, क्या भारत के उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति की बेटा इंग्लिश होती है Vice President. क्या होती है? Vice President, ठीक है। इसकी पिछली वाली वीडियो में हम सब ने क्लियर किया था President यानी राष्ट्रपति वन से लेकर के जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं उनसे लेकर के करंट के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू तक का हमने वन बाय वन क्लियर किया था, ठीक। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। हम वन बाय वन सभी को क्लियर करने वाले हैं। फर्स्ट उपराष्ट्रपति से, यानी सबसे पहले भारत का प्रथम उपराष्ट्रपति कौन बना था, यहां से हम लोग क्लियर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, हमारे पहले नंबर के राष्ट्रपति, ध्यान से देखिएगा, आप सब भी नोटबुक अपनी ले लीजिए, ठीक है, मेरे साथ साथ आप लोग भी राइट करते रहिए। तो जो भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति बने थे पहले नंबर पे, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, वो हैं डॉक्टर, ठीक है, तो वो हैं डॉक्टर एस, डॉक्टर एस राधाकृष्णन। कौन है? Doctor S Radhakrishnan. देखिएगा ध्यान से, ये हमारे भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे, ठीक है। डॉक्टर एस राधाकृष्णन जो थे ये हमारे भारत के प्रथम यानी पहले उपराष्ट्रपति बने थे, ठीक है। इनका कार्यकाल जो था, ध्यान से देखिएगा, इनका जो कार्यकाल था ये कब बने थे? ये बने थे उन्नीस सौ बावन में। कब बने थे? उन्नीस सौ बावन में। और इनका कार्यकाल खत्म होता है उन्नीस सौ बासठ पर, ठीक है। उन्नीस सौ बावन में ये बने थे और उन्नीस सौ बासठ पर इनका कार्यकाल क्या हो जाता है? खत्म हो जाता है, ठीक है। तो चलिए आइए जानते हैं कि भारत के दूसरे उपराष्ट्रपति कौन बने थे, ठीक है। जो भारत के दूसरे उपराष्ट्रपति कौन बने थे, तो ये थे डॉक्टर, डॉक्टर जाकिर, है ना, डॉक्टर जाकिर, अब तो आप जान ही गए होंगे, डॉक्टर जाकिर, है ना, डॉक्टर जाकिर हुसैन, डॉक्टर जाकिर हुसैन, ये हमारे जो है भारत के दूसरे उपराष्ट्रपति थे। डॉक्टर जाकिर हुसैन ये भारत के दूसरे उपराष्ट्रपति थे। इनका कार्यकाल कहाँ से? हमारा उन्नीस सौ बासठ से, ठीक है, उन्नीस सौ बासठ, जब राधाकृष्णन का कार्यकाल जिस दिन खत्म हुआ उन्नीस सौ बासठ में, वहीं से डॉक्टर जाकिर हुसैन का कार्यकाल क्या होता है? शुरू होता है उन्नीस सौ बासठ से। और इनका कार्यकाल कब तक चला? इनका कार्यकाल चला उन्नीस सौ सड़सठ तक, है ना, नाइनटीन सिक्सटी सेवन तक। ओके, तो चलिए देखते हैं भारत के जो तीसरे उपराष्ट्रपति बने उनका क्या नाम है, ठीक है। तो भारत के जो तीसरे उपराष्ट्रपति बने थे उनका नाम है वी वी, क्या नाम है? वी वी गिरी, वीवी गिरी, ये हमारे भारत के तीसरे उपराष्ट्रपति हैं। ठीक है, ये हमारे भारत के कौन से तीसरे नंबर के उपराष्ट्रपति हैं, जिनका कार्यकाल शुरू होता है उन्नीस सौ सड़सठ से। ठीक है, उन्नीस सौ सड़सठ से। कब इनका कार्यकाल कितने दिनों तक चला? उन्नीस सौ उनहत्तर तक। ठीक है, इनका कार्यकाल 1967 से स्टार्ट होता है एंड 1969 पे क्या होता है, क्लोज होता है। ओके, तो चलिए आइए देखते हैं भारत के चौथे फोर्थ नंबर के उपराष्ट्रपति कौन बने थे। तो ये थे बेटा जी गोपाल, देखिएगा इनका नाम था जो भारत के चौथे उपराष्ट्रपति बने थे गोपाल स्वरूप, गोपाल स्वरूप पाठक, गोपाल स्वरूप पाठक ये थे हमारे चौथे उपराष्ट्रपति भारत के गोपाल स्वरूप पाठक, जिनका कार्यकाल उन्नीस सौ उनहत्तर से शुरू होता है और उन्नीस सौ चौहत्तर तक चलता है। ठीक है, उन्नीस सौ उनहत्तर से इनका क्या होता है, स्टार्ट होता है और उन्नीस सौ चौहत्तर पे इनका कार्यकाल खत्म हो जाता है। ठीक है, तो चलिए आइए देखते हैं हम पांचवें नंबर के उपराष्ट्रपति कौन बने। सो गाइस, जो हमारे पांचवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं उनका नाम है बी, उनका नाम क्या है, बी बी डी, है ना, देखिएगा इनका नाम है B D Jatti, B D Jatti. ये हमारे पांचवें नंबर के उपराष्ट्रपति बने थे भारत के, जिनका कार्यकाल शुरू होता है उन्नीस सौ चौहत्तर से। ठीक है, इन्होंने उन्नीस सौ चौहत्तर से अपना कार्यकाल चालू किया और उन्नीस सौ उन्नासी पर इनका क्या होता है, कार्यकाल समाप्त हो जाता है। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। आगे छठे नंबर के हमारे जो उपराष्ट्रपति बने उनका क्या नाम था, उनका नाम था न्याय, देखिएगा ध्यान से, उनका नाम था न्यायमूर्ति, न्यायमूर्ति, न्यायमूर्ति मोहम्मद, न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्ला, हिदायतुल्ला। ठीक है, ये हमारे छठे नंबर के उपराष्ट्रपति बने थे और जिनका कार्यकाल शुरू होता है कब से, उन्नीस सौ उन्नासी से, ठीक है, उन्नीस सौ उन्नासी से इनका यानी 1979 से इनका कार्यकाल चालू होता है और उन्नीस सौ चौरासी पे ख़त्म हो जाता है, यानी 1979 पे स्टार्ट होता है और 1984 पर इनका कार्यकाल समाप्त हो जाता है। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं सातवें नंबर के उपराष्ट्रपति हमारे कौन बने थे। सातवें, है ना, जो सेवेंथ प्लेस पर आए थे, इनका क्या नाम था? इनका नाम था आर, इनका क्या नाम है? आर, आर वेंकट, आर वेंकट रमण, है ना। ये आर वेंकट रमण जो हैं ये हमारे भारत के सातवें, सातवें उपराष्ट्रपति बने थे। ठीक है, और इनका कार्यकाल शुरू होता है उन्नीस सौ चौरासी से, उन्नीस सौ चौरासी से चालू होता है और उन्नीस सौ सत्तासी पे इनका कार्यकाल क्या हो जाता है? समाप्त हो जाता है। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं आठवें नंबर पे कौन आया। आठवें नंबर पे हमारे राष्ट्रपति जो, आठवें नंबर पे जो हमारे उपराष्ट्रपति बने थे उनका नाम है डॉक्टर, क्या नाम है? डॉक्टर शंकर दयाल, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। ठीक है, ये हमारे भारत के आठवें उपराष्ट्रपति बने थे। ठीक है, जिनका कार्यकाल शुरू होता है उन्नीस सौ सत्तासी से, उन्नीस सौ सत्तासी से, और इनका कार्यकाल जो है उन्नीस सौ बानवे पे क्या हो जाता है? समाप्त हो जाता है। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तासी से लेकर के उन्नीस सौ बानवे तक ये इन्होंने अपना कार्यभार संभाला। ठीक है, आगे देखते हैं नौवें नंबर पे, नौवें नंबर पे कौन हमारे उपराष्ट्रपति बने थे? नौवें नंबर के उपराष्ट्रपति बने थे के आर, के आर नारायणन। ठीक है, ना रायणन, नारायणन, ये हमारे नौवें नंबर के क्या बने थे? उपराष्ट्रपति बने थे भारत के। ठीक है, इनका कार्यकाल शुरू होता है उन्नीस सौ बानवे से, और इनका कार्यकाल कब तक चलता है? उन्नीस सौ सत्तानवे तक। ओके, समझ में आया। चलिए आइए देखते हैं दसवें नंबर पर। दसवें नंबर पर हमारे बने थे उपराष्ट्रपति कृष्णकांत। कौन बने थे? देखिएगा, कृष्ण कृष्णकांत कृष्णकांत ये हमारे दसवें नंबर के उपराष्ट्रपति बने थे, जिनका कार्यकाल कब से? उन्नीस सौ सत्तानवे से चालू होता है, उन्नीस सौ सत्तानवे से चालू होता है और इनका कार्यकाल चलता है कब तक? दो हज़ार दो तक, दो हज़ार दो तक इनका कार्यकाल चलता है। ठीक है, चलिए आगे आ देखते हैं हम सब। ग्यारहवें नंबर पे देखते हैं। ग्यारहवें नंबर पे भारत का उपराष्ट्रपति कौन बना था? ग्यारहवें नंबर पे हमारे आते हैं, कौन आते हैं? भैरव भैरव सिंह, है ना, भैरव सिंह शेखावत, भैरव सिंह शेखावत ये हमारे भारत के ग्यारहवें उपराष्ट्रपति बने थे। ठीक है, और जो कि हमने अभी आपको समझा दिया, बता दिया कि जो है इसके पहले हमने बताया था कि जो भारत का उपराष्ट्रपति होता है वो राष्ट्रपति के बाद का दूसरा दर्जा होता है। ठीक है, और जो भारत का उपराष्ट्रपति होता है उसका ख्वाहिश होता है कि वो भी एक दिन क्या बने, राष्ट्रपति बने। ठीक है, वो भी राष्ट्रपति बनने की इच्छा रखता है। इनके कार्यकाल की अगर बात किया जाए तो इनका कार्यकाल हमारा दो हज़ार दो से चालू होता है और दस तारीख आठवां महीना दो हज़ार सात तक इनका कार्यकाल चलता है। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं बारहवें नंबर उपराष्ट्रपति। ठीक है, तो बारहवें नंबर पे हमारे कौन बने थे? बारहवें नंबर पे हमारे बने थे हामिद, हामिद अंसारी, ये हमारे भारत के बारहवें उपराष्ट्रपति हैं, जिनका कार्यकाल चालू होता है कब से? ग्यारह तारीख आठवां महीना 2007 से इनका कार्यकाल चालू होता है और 11 तारीख आठवां महीना 2017 तक इनका कार्यकाल चलता है, ठीक है, 17 तक। चलिए आइए देखते हैं थर्टीन नंबर पर कौन आया। तेरहवें नंबर पे हमारे आते हैं M M Venkaiah, M Venkaiah Naidu, M Venkaiah Naidu, जिनका कार्यकाल कब से स्टार्ट हुआ? Eleven date and eight months twenty seventeen, ठीक है। और इनका कार्यकाल जो है 10 अगस्त 2022 तक चला, ठीक है, 10 अगस्त 2022 तक इनका कार्यकाल चला। ओके, अब चलते हैं अपने चौदहवें उपराष्ट्रपति की तरफ, जो हमारे भारत देश के करंट यानी प्रेजेंट के उपराष्ट्रपति हैं, ठीक है। सो गाइज हमारे चौदहवें नंबर के, है ना, चौदहवें नंबर के जो इस समय के प्रेजेंट उपराष्ट्रपति हैं, जिनका नाम है क्या? जगदीप, क्या नाम है? जगदीप, Jagdeep Dhankhar, Jagdeep Dhankhar. ये हमारे भारत के चौदहवें नंबर के राष्ट्र उपराष्ट्रपति हैं, जो कि इस समय प्रेजेंट के हैं, ठीक है। और इनका कार्यकाल शुरू होता है कब से? 11 अगस्त से, 11 अगस्त 2022 से इनका कार्यकाल चालू हुआ है और अभी इनका कार्यकाल चलता रहेगा, ठीक है। तो ये थे हमारे भारत के उपराष्ट्रपति। हमने वन बाय वन फर्स्ट से लेकर के अभी करंट Jagdeep Dhankhar तक के उपराष्ट्रपति को वन बाय वन क्लियर किया है, ठीक है।